हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इरोडोव का प्रॉब्लम 1.121। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स ये, तो चलिए पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। A body of mass m was slowly hauled up the hill by a force F which at each point was directed along a tangent to the trajectory. Find the work performed by this force if the height of this hill is h, the length of its base is L and the coefficient of friction is K. ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप एक बार क्वेश्चन को ट्राई कर लीजिए खुद से, फिर उसके बाद में हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आपने क्वेश्चन को ट्राई कर लिया है। तो देखिए, पहले हम क्वेश्चन को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। इस पार्टिकल m को इस इनिशियल पॉइंट I से F तक ले जाया जा रहा है एक फोर्स के द्वारा, जो कि हमेशा ट्रेजेक्ट्री के टेंजेंशियल लगता है। ये टेंजेंशियल वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो ये जो F force है ये हमेशा ट्रेजेक्ट्री के टेंजेंशियल लगता है। दूसरी इसकी जो इंपॉर्टेंट डिटेल है फोर्स F की, वो ये है कि ये फोर्स हमेशा स्लोली एक्ट करता है। तो ये पार्टिकल को एकदम धीरे धीरे लेके जा रहा है आई से F तक। तो ये एक वेरिएबल फोर्स है जिसका डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड कंटिन्यूसली चेंज हो रहा होगा, और ये आई से F तक इस पार्टिकल m को लेकर के जाता है बहुत ही धीरे धीरे और टेंजेंशियली लेके जाता है। मतलब जो फोर्स है वो हमेशा ट्रेजेक्ट्री के टेंजेंशियल रहता है। अब ये स्लोली का क्या रिलेवेंस है? ये स्लोली का बहुत इंपॉर्टेंट रिलेवेंस है स्टूडेंट्स। स्लोली जब हम बोल रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि ये जो एफ फोर्स है, ये एफ फोर्स और इसके ऊपर दूसरे जो फोर्सेस लग रहे होंगे, फ्रिक्शन फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स, उनके कंबाइंड इफेक्ट के कारण हम पार्टिकल को हमेशा एक इक्विलिब्रियम की स्थिति में कंसीडर करेंगे। हम ये बोलेंगे कि पार्टिकल ने कभी भी एक्सेलरेशन गेन ही नहीं किया। पार्टिकल को आप इतना स्लोली लेके जा रहे हो कि उसके हर पॉइंट पे आप मान सकते हो कि पार्टिकल इक्विलिब्रियम में है। ये मतलब है स्लोली का। दूसरा, ये जो टेंजेंशियली ले जाया जा रहा है, इसका क्या मतलब है, इसका क्या रिलेवेंस है? इसकी रिलेवेंस आपको नेक्स्ट पेज पे समझ में आएगी स्टूडेंट्स। तो चलिए हम इसको आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपके लिए डायग्राम बना रखा है। पार्टिकल को हम इनिशियल से फाइनल पोजीशन तक लेके जा रहे हैं। बेस लेंथ एल दी हुई है, हाइट हमको एच दी हुई है, ठीक है। फोर्स जो है वो टेंजेंशियल है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पूरी की पूरी ट्रेजेक्ट्री को हम लोग इनफाइनाइट अगर डी एस एलिमेंट्स के अंदर डिवाइड कर दें तो एक एलिमेंट को हमने कंसिडर किया है यहाँ पे, ठीक है। तो पूरी की पूरी ट्रेजेक्ट्री का हमने एक छोटा सा एलिमेंट ले लिया डी एस, उसको जूम करके हमने यहाँ पे अलग से बना लिया, ठीक है। यहाँ पे हमने इसको अलग से बना लिया। अब क्योंकि ये जो डी एस एलिमेंट है ये एक बहुत ही छोटा एलिमेंट है, तो हम इसको एक स्ट्रेट लाइन की तरह कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल एलिमेंट है, तो इसको एक स्ट्रेट लाइन की तरह कंसिडर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको एक स्ट्रेट लाइन की तरह दिखा रखा है, ठीक है। मान लेते हैं कि इसका जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है वो है थीटा हॉरिजॉन्टल से। अब ये थीटा जो होगा ये हर एलिमेंट के लिए अलग अलग आएगा। अगर मान लीजिए हमने यहाँ पे डीएस एलिमेंट कंसिडर किया है तो इसका थीटा आ गया। अगर आप कहीं और पे डीएस एलिमेंट कंसिडर करोगे तो उसका अलग एलिमेंट, अलग एंगल आएगा। अगर आप कहीं और पे कंसिडर करोगे तो उसका अलग एंगल ऑफ इंक्लिनेशन आएगा। तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जो है वो हर पॉइंट पे अलग अलग आएगा। तो ये थीटा जो है ये एक वेरिएबल एंगल है, हर डीएस के लिए अलग होगा।
ठीक है, तो हमने एक जनरल डीएस एलिमेंट कंसीडर कर लिया और मान लिया कि उसका हॉरिजॉन्टल से जो एंगल है वो है थीटा। तो उसका जो वर्टिकल कंपोनेंट आएगा इस डीएस का वो आएगा डीएस साइन थीटा, जो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आएगा वो आएगा डीएस कॉस थीटा। तो ये तो हो गए डीएस के कंपोनेंट्स। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि इस एम का फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। हमको पता है कि इसके ऊपर एक एफ फोर्स लग रहा है जो कि डीएस के पैरेलल है, तो ये एक एफ फोर्स हमने बना लिया। ठीक है, इस एफ फोर्स के अलावा भी इस पर कुछ फोर्सेज लग रहे होंगे, जैसे इस डायरेक्शन में लग रहा होगा एम जी साइन थीटा, इधर के डायरेक्शन में आ रहा होगा नॉर्मल, इधर के डायरेक्शन में आ रहा होगा एम जी कॉस थीटा। और क्योंकि ब्लॉक चल रहा है तो उसके ऊपर काइनेटिक फ्रिक्शन होगा, और काइनेटिक फ्रिक्शन जो होगा वो म्यू एन के बराबर होगा, और एन की वैल्यू एम जी कॉस थीटा के बराबर होगी, क्योंकि डी एस एलिमेंट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो इस पार्टिकल का कोई एक्सेलरेशन नहीं है, तो N M G cos theta के बराबर होगा। तो यहाँ पर एक और फोर्स आ जाएगा mu M g cos theta. यहाँ पे फ्रिक्शन कोफिशिएंट को मैं म्यू ले रहा हूँ के लेने की जगह। ठीक है, तो हमारे पास में ये फ्री बॉडी डायग्राम बन गया बॉडी का। अब क्योंकि हम ब्लॉक को बहुत ही धीरे धीरे लेके जा रहे हैं तो बॉडी हर पॉइंट पे इक्विलिब्रियम में होगी, तो हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जो एफ फोर्स होगा वो M G sine theta plus mu M G cos theta के बराबर होगा हमेशा। यहाँ पे थीटा जो है वो वेरिएबल एंगल है, ठीक है ना, तो थीटा वेरी करेगा तो एफ भी वेरी करेगा मैग्नीट्यूड में, लेकिन हर पॉइंट पर एफ की जो वैल्यू होगी वो M G sine theta plus mu M G cos theta के बराबर होगी, क्योंकि ब्लॉक को बहुत ही स्लोली ले जाया जा रहा है। प्लस टेंजेंशियली ले जाने का एक फ़ायदा हमको ये भी मिला कि उससे नॉर्मल चेंज नहीं हुआ। अगर मान लीजिए फोर्स टेंजेंशियल नहीं होता और अगर वो इंक्लाइन प्लेन से किसी एंगल पे आ जाता तो नॉर्मल चेंज हो जाता, नॉर्मल चेंज हो जाता तो फिर हम उसको एम जी कॉस थीटा के बराबर नहीं कर पाते, और फिर तब हम ये भी नहीं लिख पाते कि फ्रिक्शन की value mu M G cos theta होगी, तब और कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाती। पर क्योंकि फोर्स टेंजेंशियल है तो नॉर्मल की value M G cos theta के बराबर हो गई और फ्रिक्शन की value M G mu M G cos theta के बराबर आ गई। ठीक है, तो ये हमारे पास में इक्वेशन बन गई F is equal to M G sine theta plus mu M G cos theta, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन वन। ठीक है, अब हमको करना क्या है, इस एफ फोर्स के द्वारा वर्क कैलकुलेट करना है। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि work done by this force जो होगा वो होगा integral of F dot D S. किसी भी वेरिएबल फोर्स का वर्क आप कैसे निकालते हो, इंटीग्रेशन से निकालते हो। तो ये हमारे पास में इक्वेशन बन गई work done by this force is equal to integration of F dot D S. अब यहाँ पे हमको पता है कि ये जो फोर्स है और ये जो डी एस एलिमेंट है ये सेम डायरेक्शन में होंगे। तो अगर आप इस डॉट प्रोडक्ट को ओपन करोगे तो आपके पास में इक्वेशन क्या आएगी, work done is equal to F D S cos zero, क्योंकि एफ और डी एस दोनों ही सेम डायरेक्शन में है, तो आपके पास में ये इक्वेशन आएगी work done is equal to F D S cos zero, और कॉस जीरो की वैल्यू हमको पता है वन होती है, तो ये सिंपली एफ, एफ डी एस बन जाएगा। एफ की वैल्यू हमने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखी हुई है, वो है M G sine theta plus mu M G cos theta, तो इसकी वैल्यू हमने पुटअप कर दी और डी एस को एज इट इज़ रख दिया। अब इसको अगर हम एक्सपैंड करें वर्क के एक्सप्रेशन को, तो हमारे पास में आ जाएगा ये एम जी, ये इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट है, और हमारे पास में एक टर्म ये आ जाएगी डी एस साइन थीटा का इंटीग्रेशन प्लस दूसरा आ जाएगा म्यू एम जी और इंटीग्रेशन में हमारे पास में आ जाएगा डी एस कॉस थीटा। ठीक है ना, तो ये हमारे पास में हमने स्प्लिट करके इसको इस तरह से सजा के लिख लिया। अब देखिए आती है बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत ही मज़ेदार बात, ये डी एस साइन थीटा क्या चीज़ है। डी एस साइन थीटा आप देखो तो डी एस साइन थीटा जो है वो इस डी एस एलिमेंट का वर्टिकल कंपोनेंट है।
ये जो ds element है, इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट है ये ds sin theta है, इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो ds cos theta है, है कि नहीं? तो अगर आप सारे के सारे ds sin theta को पूरे के पूरे पाथ पर अगर आप ऐड कर दो, जितने भी ds sin theta आएंगे, यानी कि जितने भी ds element आप पूरे के पूरे ट्रेजेक्ट्री पर लोगे उसके वर्टिकल कंपोनेंट्स को अगर आप ऐड कर दो, तो यानी कि ये सारे वर्टिकल कंपोनेंट्स ऐड होकर के क्या बनाएंगे, ये h produce कर देंगे। उसी तरीके से अगर आप सारे के सारे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स को ऐड कर दो तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स ऐड होकर के क्या देंगे आपको, ये L दे देंगे। जिस तरह से वर्टिकल कंपोनेंट्स ने ऐड, ऐड होकर के H दिया, उसी तरह से हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स ऐड होकर के L दे देंगे। यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि ये जो ds sin theta है इसका इंटीग्रेशन यानी कि इसका एडिशन आपको h देगा पूरे के पूरे ट्रेजेक्ट्री पर, और ds cos theta का इंटीग्रेशन पूरी की पूरी ट्रेजेक्ट्री पर आपको L देगा। तो अगर हम इनकी वैल्यूज़ रख देते हैं तो हमारे पास में ये आंसर आ जाता है। और देखिए कितना एलिगेंट और कितना सिंपल आंसर आया है इसका कि work done by this variable tangential force which is taking the particle slowly from initial position to the final position is equal to mgh plus mu mgl। कितना मज़ेदार आंसर है और कितना अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो ये आंसर है इस क्वेश्चन का, इसको आप अच्छे से समझिए, रिवाइज कीजिए और हम लोग मिलेंगे और दूसरे कंसेप्ट्स और क्वेश्चंस के साथ में आने वाले वीडियोस में। Thank you.